दोस्तों, एक Qatar की कंपनी है जिसका नाम है Qatar पेट्रोलियम। भाई साहब, अगर इस कंपनी में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको 1800, 2500, 2200, 3000 दरहम तक आपको मिल सकता है। कैसे मिलेगा इसकी सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। ये हकीकत बात है, ये इसमें सच्चाई है। देखिए, कोई भी देश में जाइए, चाहे आप सऊदीया, कुवैत, बहरीन, जॉर्डन, दुबई, कोई भी कंपनी में आप जाइए तो आपको गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में अगर काम करते हैं तो उसमें बहुत सारी सुविधा आपको मिलती है, क्योंकि वहाँ की गवर्नमेंट कंपनी जो है अपने वर्कर को बहुत सारी सुविधा जो प्रदान करती है। उसके बाद सैलरी भी प्रदान करती है। देखिए, उसमें क्या होता है कि आपका बेसिक सैलरी तो लगता ही है, प्लस उसके बाद जो है साइड अलाउंस अलग से मिलता है, प्लस जो आप बस से जाते हैं, जो आपको जाने का जो समय, जितना समय होता है उसका भी पैसा आपको कंपनी पे करती है जब गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में काम करने जाते हैं तब। देखिए, इसमें आपको एक चीज़ और है, ऐसा नहीं है कि आप कोई गवर्नमेंट प्रोजेक्ट पे काम करने के लिए जा रहे हैं और कहीं कोई कंट्रैक्टर द्वारा जा रहे हैं तो आपको ये सुविधा नहीं मिलेगी। डायरेक्ट आप गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में जाएंगे तो आपको सुविधा मिल सकती है। तो इसी के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि आप कहां से अप्लाई करेंगे, कहां इसका वैकेंसी जाता है, सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। सैलरी भी आपको वहां पे अच्छा मिलेगा। मैं ऐसा नहीं हूं कि कोई भी अगर ऑफिस का नाम लेता हूं तो कोई भी ऑफिस में कोई प्रमोशन नहीं है। देखिए, मैं एक छोटा यूट्यूबर हूं, मैं इसमें किसी को फंसने या फंसाने का चांस मैं नहीं रखता हूं, क्योंकि मैं भी एक वर्कर हूं और वर्कर के तरह ही मैं भी सोचता हूं। ऐसा नहीं है कि मैं लोगों को, अ, यहाँ पे बुला लूँ, लोग फंस जाए, उसके बाद जो है ऊपर वाला भी हमको माफ़ नहीं करेगा। तो इसलिए मैं जो भी ऑफिस बताऊंगा आपको ध्यानपूर्वक सुनिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कहाँ वो कौन सा ऑफिस कहाँ है, किधर जाना पड़ेगा, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने भाई को सपोर्ट कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा ताकि और भी लोगों तक जानकारी मेरा जो है पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला जो ऑफिस है हमारे इंडिया में, मुंबई की एक ऑफिस है, यानी कि उस ऑफिस का नाम है एम घी वाला। अगर आपने देखिए ये स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा एम घी वाला, ये ऑफिस जो है मुंबई की है। देखिए, जितने भी ऑफिस बताऊंगा, पांच ऑफिस बताऊंगा, ज़्यादा नहीं बताऊंगा। जो सबसे बेस्ट होती है, जो सबसे ज़्यादा सैलरी देने वाली ऑफिस होती है, मैं उसी के बारे में आपको बताऊंगा। तो एम घी वाला, अगर मैं एम घी वाला मुंबई की ऑफिस है और इसका एड्रेस जो है आपको लेना है तो गूगल पे सर्च मारिएगा, आपको एड्रेस पूरा मिल जाएगा। और इसके नाम से बहुत सारे ऑफिस है, एम घी वाला, एम जी वाला, एम, एम डी वाला, एम सी वाला, बहुत सारे ऑफिस है, ये इनका ही ऑफिस है। लेकिन मैं आपको एम घी वाले के बारे में आपको बोलूँगा अप्लाई करने के लिए। बाकी ऑफिस के बारे में अभी उतना जानकारी नहीं है मेरे पास, लेकिन एम घी वाले, एम घी वाले ऑफिस से बहुत लोगों ने गया है और बहुत लोग गए हैं और बहुत लोगों को अच्छा सैलरी मिला है और अच्छा बेनिफिट हुआ है। तो इसके लिए इस ऑफिस से भी आप अप्लाई कर सकते हैं।
दूसरा ऑफिस है एशिया पावर। भाई साहब क्या ज़बरदस्त ऑफिस है, ये भी मुंबई की ऑफिस है। और ये मैं बता दूं कि ये जो मुंबई में एक सीएसटी स्टेशन है, यानी कि छत्रपति शिवाजी टर्मिनल जो स्टेशन है, उसी के जस्ट बगल में है एशिया पावर। भाई वाकई में ऑफिस है, क्या ऑफिस है, ज़बरदस्त ऑफिस है। अगर उससे अप्लाई करते हैं तो आपको सैलरी मिलेगा बराबर और उसमें आपको कंपनी भी बराबर मिलेगा और आपको जो गवर्नमेंट की प्रोजेक्ट है वहाँ पर ज़्यादातर जाती रहती है, तो इसमें भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। पैसा लेके लेके भागने वाली ऑफिस नहीं है। आप जेन्युइन तरीके से वहाँ पर काम होता है, जेन्युइन तरीके से आप जाइए, आपको सारी डिटेल वहाँ पर मिल जाएगी। वहाँ पर बिजी विजिट कीजिए तभी आपको समझ में आएगा, मेरे कहने से आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद तीसरा ऑफिस है अम्बे इंटरनेशनल। भाई साहब क्या ऑफिस है भाई साहब, ये भी बहुत पुरानी ऑफिस है, बहुत ही ज़बरदस्त ऑफिस है। इससे भी अगर आप अप्लाई करते हैं तो वाकई में ऑफिस है, मैं ये नहीं बोलूँगा ख़राब ऑफिस है, बहुत बेस्ट ऑफिस है। इसमें सैलरी लगने का चांस बहुत ज़्यादा होता है, बहुत मतलब अच्छा सैलरी लगता है, ऐसा नहीं है कि छोटा लगेगा बड़ा लगेगा, नहीं, इसमें परफेक्ट तरीके से इंटरव्यू लिया जाता है, उसी के हिसाब से सैलरी लगता है। और इससे अप्लाई करते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगा। चौथा जो ऑफिस है इंटरनेशनल ट्रेड लिंक। भाई साहब ये भी मुंबई की ऑफिस है, बहुत बेस्ट ऑफिस है, बहुत ही परफेक्ट है। इससे भी अप्लाई करते हैं तो आपका सैलरी अच्छा लगेगा, यानी कि ज़्यादा ही लगेगा। देखिए मुंबई में बहुत सारे ऑफिस है, लेकिन मैं पांच ऑफिस आपको बताया हूँ, ये इसमें कोई फेक फाक नहीं है। जो अच्छी है वो अच्छी है, जो बुरी है वो बुरी है, लेकिन ये जो अच्छी है मैंने वही आपको बताया है। इससे अप्लाई करते हैं तो आपको ज़्यादातर जो है गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में काम मिलेगा और अच्छा सैलरी पे मिलेगा, तो इसे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ये भी पैसा लेके भागने वाली ऑफिस नहीं है। उसके बाद एक दिल्ली की ऑफिस है, यानी कि डायनामिक स्टाफिंग सर्विस। भाई साहब दिल्ली की ऑफिस है, ये ज़्यादातर जो है गल्फ का और प्लस यूरोप का भी काम करवाती है, जैसे कि रसिया हो गया, पोलैंड हो गया, सिंगापुर हो गया, ये सब जगह पे भी काम करवाती है। इसे अप्लाई करते हैं तो आपको दो बेनिफिट होगा, आप गल्फ में भी अच्छे जगह पर जाएंगे और यूरोप में भी जाने का मौका आपको मिल सकता है, तो इसे भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एक प्रॉब्लम है कि ये थोड़ा जो है टाइम लेती है, जैसे एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीना ऐसे करके टाइम लेती है, लेकिन काम आपका होगा उसमें, ये इसमें शक नहीं है कि काम नहीं होगा, काम उसमें बराबर होता है, पैसा लेके भागने वाली ऑफिस नहीं है, तो इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने पांच ऑफिस बताया है, कोई इसमें डाउट नहीं है, कोई इसमें लेकी नहीं है, कोई इसमें फर्जी नहीं है, सब लाइसेंसी ऑफिस है, सब गवर्नमेंटेड ऑफिस है। इसमें आपको पैसा लेके भागने वाली कोई भी ऑफिस नहीं है। तो इससे पांचों में से कोई किसी में भी अप्लाई कीजिए, आपका काम जरूर होगा। तो चलिए मैं वीडियो को समाप्त करता हूं। जल्दी से जाइए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।